तो आपका स्वागत है अपने YouTube channel teaching hub पे। आज हम forest guard के पेपर की आंसर की के बारे में बात करेंगे और आपको पूरे हंड्रेड प्रश्नों के बारे में बताएंगे। पूरे हंड्रेड प्रश्नों की आंसर की हमारे चैनल पे आपको दी जाएगी। तो हम सबसे पहले जीके से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम जीके की ओर रुख करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि कथनों की ओर ध्यानपूर्वक पढ़ते हुए उत्तर दीजिए। इसका महाधिवक्ता को राज्य की विधानसभा की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है। उसे राज्य की विधानसभा में वोट देने का अधिकार है। इसका सही आंसर होगा केवल कथन एक सही है, केवल प्रश्न दो सही है, ए बी बी दोनों सही हैं या ए बी बी दोनों गलत हैं। तो इसका सही आंसर होगा ए, केवल कथन एक सही है। ओके, अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा राजस्थान के प्रथम विपक्ष के नेता के रूप में थे? जसवंत सिंह, लक्ष्मण सिंह, रामनारायण चौधरी, परमसनाम मंदरेना। इसका सही आंसर होगा ए, जसवंत सिंह। बिल्कुल सही आंसर है जसवंत सिंह। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से ग्राम सभा का कार्य नहीं है? ग्राम सभा का कार्य नहीं है निम्न में से ये, इसका उत्तर होगा जनगणना करना ग्राम सभा का कार्य नहीं है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के मुख्यमंत्री जिनका जन्म अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के दिन हुआ था, ये अच्छा प्रश्न है। मोहनलाल सुखाड़िया, जगन जगन्नाथ पड़ियार, अशोक गहलोत, वसुंधरा राजे। इसका सही आंसर होगा वसुंधरा राजे। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले में सबसे अधिक विधानसभा की सीटें हैं? जयपुर, अलवर, जोधपुर, उदयपुर। इसका सही आंसर होगा जयपुर। बिल्कुल सबसे पहले सटीक हंड्रेड परसेंट सटीक आंसर की हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको मिलेगी। बिल्कुल करेक्ट आंसर हैं सभी के सभी। अगला क्वेश्चन, उदयपुर राज्य का राजस्थान में विलय कब हुआ था? ये एकीकरण से प्रश्न आया, बहुत अच्छा प्रश्न आया ये। इसका आंसर होगा बी, अठारह अप्रैल 1948 को उदयपुर का राजस्थान में विलय हुआ था। अगला क्वेश्चन, चावंड महाराजा महाराणा प्रताप की कितने वर्षों तक राजधानी रही थी? ये भी बढ़िया प्रश्न है। चावंड महाराणा प्रताप चावंड में बारह वर्ष तक अपनी राजधानी बनाई थी। बारह वर्ष तक अपनी राजधानी बनाई थी, ये भी अच्छा प्रश्न है। अगला क्वेश्चन, निमाड़ी उपबोली कहाँ की है? निमाड़ी उपबोली कहाँ की है? इसका सही आंसर होगा निमाड़ी उपबोली मालवी की है। इसका बिल्कुल सही आंसर डी होगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा अभिलेख महाराणा कुंभा को लेखन पर प्रकाश डालता है? कीर्तिस्तंभ, जगन्नाथ राय प्रशस्ति, राज प्रशस्ति, राय प्रशस्ति। इसका सही आंसर होगा कीर्तिस्तंभ। अगला क्वेश्चन, निम्न में से सत्य कथन है। लूणी नदी के किनारे स्थित बागोर पशुपालन के अवशेष प्राप्त हैं। सेकंड, आहट स्थल का संबंध नव पाषाण काल से है। कालीबंगा में दुर्ग का निचला नगर दोनों प्राचीर युक्त मिले हैं। इसका सही आंसर होगा ए, केवल तीन ही सही है इसका, ये आंसर इसका बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन, गलत युग्म को चुनिए। पहला, चौरासी खम्भों की छतरी कोटा, ब्राह्मण देव की छतरी मंडोर, मामा भांजा की छतरी जयपुर, कुंवर पृथ्वीराज की छतरी कुंभलगढ़। इसका सही आंसर होगा, इसका सही आंसर होगा जी बी, ए व सी। इसका सही आंसर होगा बी, बिल्कुल सही है ये आंसर। अगला, अगला क्वेश्चन, सूरदर्शन का किला निम्न में से किस दुर्ग का अन्य नाम है? तारागढ़ दुर्ग का, जालोर दुर्ग का, नाहरगढ़ दुर्ग का, जयगढ़ दुर्ग का। इसका सही आंसर है नाहरगढ़ दुर्ग का। अगला क्वेश्चन, भारतीय प्राचीन लिपिमाला के प्रसिद्ध लेखक हैं गौरीशंकर, रामकरण, मुनिजिन, विश्वनाथ। इसका सही आंसर होगा ए, गौरीशंकर हीराचंद ओझा, बिल्कुल इसका सटीक आंसर है ये। अगला क्वेश्चन, चारचोमा का शिव मंदिर राजस्थान के किस जिले में अवस्थित है? स्थित है मतलब। अगला इसका आंसर होगा ए, कोटा में स्थित है ये। अगला, अधोलिखित युद्ध का सही कालानुक्रम है। तराइन का युद्ध, इसमें मतलब लाइनों चाहना जो पहले घटना घटित हुई है उसको सबसे पहले बताना है, तो इसका सबसे सटीक आंसर होगा बी, अगला क्वेश्चन, डूंगर जी व जवाहर जी किस जिले से संबंधित है? ये तो लगभग सभी को पता होगा, डूंगर जी और जवाहर जी सीकर जिले से संबंधित हैं। इसका सही आंसर है ये। अगला क्वेश्चन, मीणा क्षत्रिय सभा की स्थापना कब हुई थी? मीणा क्षत्रिय सभा की स्थापना हुई थी 1933 में हुई थी। मीणा क्षत्रिय, इसका बी आंसर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन, राव बीका ने किस वर्ष में बीकानेर नगर की स्थापना की थी? राव बीका ने बीकानेर नगर की स्थापना कब की थी? इसका सही आंसर होगा बी, चौदह सौ अट्ठासी ईस्वी में बीकानेर नगर की स्थापना राव बीका जी के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन, भुवनेश्वर का मेला कब बढ़ता है? भुवनेश्वर का मेला बढ़ता तो है डूंगरपुर में, ये भी बढ़िया प्रश्न है, डूंगरपुर में बढ़ता है। इसमें इस बार पूछा गया है बढ़ता कब है, इसका सही आंसर होगा माघ पूर्णिमा को बढ़ता है। अगला, तारा शर्मा निम्न में से किस नृत्य से संबंधित हैं? प्रसिद्ध कलाकार हैं या संबंधित हैं? ये भी भवाई नृत्य, तेरहताली नृत्य, कच्छी घोड़ी और गेर नृत्य है। इसका सही आंसर होगा ए, भवाई नृत्य। भवाई नृत्य से ये तारा शर्मा संबंधित है। अगला क्वेश्चन, विग्रह राज रचिता का रचना का रचयिता कौन है? इसका सही आंसर होगा ए, नाटक। अगला क्वेश्चन, लालनाथ जी नील में से किस संप्रदाय से संबंधित हैं? गुर्जर संप्रदाय, नवल संप्रदाय, जसनाजी संप्रदाय, बिश्नोई संप्रदाय। बिश्नोई संप्रदाय से तो जाम्भोजी संबंधित हैं, जाम्भोजी संबंधित है बिश्नोई संप्रदाय से, और जसनाजी जाटों का ये, ये अलग होता है। गुर्जर संप्रदाय से संबंधित, इसका सही आंसर होगा लालनाथ जी गुर्जर संप्रदाय से संबंधित हैं। अगला प्रश्न, बिलाड़ा का संबंध किस लोक देवी से है? बिलाड़ा आई माता, ये तो आपको याद ही होगा, बिलाड़ा आई माता से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, खुंगाली आभूषण शरीर में कहाँ पहना जाता है? खुंगाली आभूषण गले में पहना जाता है, खुंगाली आभूषण गले में पहना जाता है। अगला क्वेश्चन, चित्रकार निराश्रय की किस शाब्दीन किस चित्रकला शैली से संबंधित है? इसका सही आंसर होगा सी, मेवाड़ चित्रकला से संबंधित है ये। अगला क्वेश्चन, पन्ना मीणा का कुंड कहाँ स्थित है? पन्ना मीणा का कुंड, ये भी मैंने आपको प्रश्न एक दिन बताया था। पन्ना मीणा का कुंड स्थित है सी, जयपुर में स्थित है पन्ना मीणा का कुंड, ये भी अच्छा प्रश्न है। राजस्थान के निम्न में से किस झील को रामसर वेटलैंड कन्वेंशन में शामिल किया गया? सांबर, जयसमंद, अन्ना सागर, पंचपदरा। इसका सही आंसर होगा सांबर झील, सांबर झील को इसमें सम्मिलित किया गया। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन से पुरातात्विक स्थल नदी सम्मिलित नहीं है, मतलब कौन सी नदी सम्मिलित नहीं है? जोधपुर साबी, कालीबंगा कालीबंगा घग्गर, उडियाना खारी, बालाथल कांतली। बालाथल तो उदयपुर में और कांतली तो इधर झुंझुनू से निकलती है, इसका बिल्कुल गलत है ये, तो इसका सही आंसर होगा डी, बालाथल कांतली। अगला क्वेश्चन, किस लोक देव देवता का मंदिर लूणी नदी के किनारे स्थित है? पापूजी, तेजाजी, मलीनाथ जी, हड़बूजी। इसका सही आंसर होगा मलीनाथ जी। अगला क्वेश्चन, रागमाला किस चित्रशैली का प्रसिद्ध चित्र है? देवगढ़ शैली, नाथद्वारा शैली, चावंड शैली, उदयपुर शैली। इसका सही आंसर होगा चावंड शैली। चावंड शैली सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगीबाण के संपादक है, ये भी अच्छा प्रश्न आया, आगीबाण के संपादक कौन है? जय नारायण व्यास जी हैं आगीबाण के संपादक। अगला क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो में सम्मिलित कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। चयन करके इसका उत्तर देना। जसवंत थड़ा कहाँ पर है? जसवंत थड़ा है जयपुर में। लालगढ़ महल कहाँ पर है? बीकानेर में। फूल सागर महल है उदयपुर में और जो जगदीश मंदिर है जोधपुर में, ये बूंदी में सॉरी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी, इसका बिल्कुल सही आंसर सी होगा। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में एसडीजी स्पोर्ट्स किसके द्वारा जारी किया जाता है? एसडीजी स्पोर्ट्स किसके द्वारा जारी किया जाता है? इसका आर्थिक एवं सांख्यिकी निदेशालय, इसका ये बिल्कुल सही आंसर होगा ए। अगला क्वेश्चन चौहत्तर नंबर क्वेश्चन, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की अवधि कितनी है? इसका सही आंसर होगा पाँच वर्ष, बिल्कुल सही आंसर बीस का होगा। राजस्थान की जलवायु के बारे में निम्न कथन को पढ़िए व सही कूट को चुने। पूर्व की पूर्व से पश्चिम की ओर एवं दक्षिण से उत्तर की ओर वर्षा की मात्रा घटती जाती है, पहला ये। दूसरा, रेत की अधिकता के कारण दैनिक व वार्षिक तापांतर अधिक पाया जाता है। तीसरा, ग्रीष्म ऋतु में उच्च दैनिक तापांतर उनचास उनचास डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। तो इसका सही आंसर होगा डी। ए बी व सी दोनों तीनों ही सही हैं, इसका सही आंसर होगा डी। भीलों के वस्त्रों के संदर्भ में फेंटा है, फेंटा क्या है? ये भी बढ़िया प्रश्न पूछा गया है आपकी कला संस्कृति से वेशभूषा गया है ये प्रश्न। इसका सही आंसर होगा बी, एक प्रकार के सिर पर पहने जाने वाली ये पगड़ी है। बी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। निम्न में से कथनों पर विचार कीजिए और उत्तर सही उत्तर का चयन कीजिए।
लूणी बेसिन गोंडवाना प्रदेश के नाम से जाना जाता है। गिरवा उदयपुर बेसिन में विशिष्ट आकृति में पाया जाने वाला प्रदेश है। घग्गर का मैदान चूरू जिले में स्थित है। इसका सही आंसर होगा बी, एक व दो दोनों। इसका सही आंसर होगा बी। सांसी जनजाति के लोग राजस्थान के किस जिले में पाए जाते हैं? ये भी एक अच्छा प्रश्न आया था, बिल्कुल आसान। इसका पर इसका उत्तर होगा डी, भरतपुर में सांसी जनजाति पाई जाती है। अगला क्वेश्चन, कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? A W Sikar Churu, B S H W Barmer Jalore, B W H W Jaisalmer Paschim Bikaner, C W G Aravalli के दक्षिण। इसमें ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। इसमें ए डब्ल्यू सीकर चूरू ये बिल्कुल गलत आंसर है इसका। तो अगला प्रश्न है, गोवंश की कौन सी नस्ल मलानी भी कहलाती है? गोवंश की कौन सी नस्ल मलानी भी कहलाती है? इसका सही आंसर होगा थार पारकर। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही होगा इसका। अनंतपुर भूकिया की तिमारन माता प्रसिद्ध है। अनंतपुर भूकिया की तिमारन माता प्रसिद्ध है। ए यूरेनियम निष्पेक्ष हेतु, सीसा जस्ता निष्पेक्ष हेतु, स्वर्ण निष्पेक्ष हेतु। इसका सही आंसर होगा स्वर्ण निष्पेक्ष हेतु। सी नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है, कोटा बूंदी झालावाड़ कौन सी मृदा पाई जाती है? लाल पीली मिट्टी, मध्य काली मिट्टी, मरुस्थली मृदा, मरुस्थली मृदा, लाल एवं काली मिट्टी पाई जाती है। इसका सही आंसर होगा डी, मध्य काली मिट्टी, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, आजम और जाजम प्रिंट राजस्थान के किस जिले में प्रसिद्ध है? उदयपुर, चित्तौड़गढ़, अलवर, जयपुर। इसका सही आंसर होगा बी, चित्तौड़गढ़। चित्तौड़गढ़ इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के निम्न में से किस जिले में जीरो से छः वर्ष की आयु का निम्नतम लिंगानुपात है? इसका सही आंसर होगा ए, झुंझुनू। इसका बिल्कुल सही आंसर होगा झुंझुनू। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में ब्लू पोटरी के फूलदानों की प्लेटों व मट, मटकों के लिए प्रसिद्ध है? ब्लैक पोटरी, सॉरी ब्लू नहीं, ब्लैक पोटरी, ब्लैक पोटरी के लिए कोटा प्रसिद्ध है। सी नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही होगा। राजस्थान सरकार के हाल ही में तेंदुए के संरक्षण हेतु पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया। निम्न में से कौन सा तेंदुआ पायलट प्रोजेक्ट शामिल नहीं है? जयसमंद अभयारण्य, कुंभलगढ़ अभयारण्य, जाल झालाना मानस माता संरक्षण रिजर्व झुंझुनू। इसका सही आंसर होगा डी, मानस माता झुंझुनू रिजर्व। अगला क्वेश्चन, निम्न में से निम्न को मिलाइए परियोजनाएँ। सिद्धमुख परियोजना, नर्मदा परियोजना, जवाई परियोजना, जाखम परियोजना, इनको मिलाना है। इसका सही आंसर होगा डी, बिल्कुल सही इसका आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2018 में स्थापित राजस्थान के पहले मेगा फूड पार्क के संबंध में निम्न में से कौन से कथन सही है? इसका उद्घाटन केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग द्वारा किया गया था। इसके स्मार्ट मेगा फूड पार्क के नाम से जाना जाता है। यह रूपनगढ़ अजमेर में स्थित है। इसका सही आंसर होगा सी, एक व सी दोनों सही है। इसका आंसर सी बिल्कुल सही होगा। पटेलिया लालर मुम्बल बिछिया है, ये क्या है? इसका सही आंसर होगा नवासी नंबर क्वेश्चन का सही आंसर होगा बी, ये लोकगीत है। मुम्बल लालर पेटेलिया यह एक लोकगीत है। मुम्बल तो ये जैसलमेर साइड गाया जाता है। कर्नल जेम्स टोड ने किस युद्ध में मेवाड़ का मैराथन का है? हल्दी घाटी को तो मेवाड़ की थर्मोपली का है। गोगुंदा का युद्ध ये बदायूनी ने कहा था, ये इसको हल्दी घाटी को, और इसका दिवेर का युद्ध को मेवाड़ का मैराथन का। इसका सही आंसर होगा सी, बिल्कुल सही आंसर होगा। सम्राट अकबर ने किस संत को फतेहपुर सीकरी में आमंत्रित किया था? हरिदास जी, दादू दयाल जी, रज्जब जी, नामदेव जी। इसका सही आंसर होगा बी, बिल्कुल दादू दयाल जी को किया था। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, आमेर में जयसिंह फर्स्ट को मिर्जा राजा जयसिंह की उपाधि किसके द्वारा दी गई थी? इसका सही आंसर होगा शाहजहां के द्वारा दी गई थी। अगला क्वेश्चन, लसाड़िया पठार कहाँ पर स्थित है? लसाड़िया पठार उदयपुर, राजसमंद, झालावाड़, बांसवाड़ा। ये उदयपुर में स्थित है लसाड़िया पठार आपका, बिल्कुल ए इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, हो जाएगा। जयपुर मेट्रो रेल की व्यवस्था सेवाएँ शुरू किस वर्ष में की गई थी? इसका सही आंसर होगा 2011, 15, 13, 10। इसका सही आंसर होगा 2015, सी बिल्कुल इसका सही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, मांस सीमा ब्रह्म ब्रश राजस्थान के किस भाग में मिलता है? दक्षिणी पूर्वी, उत्तर पूर्वी, दक्षिणी पश्चिमी, उत्तर पश्चिमी। इसका सही आंसर हो जाएगा ए, दक्षिणी पूर्वी में। कौन सा वित्तीय संस्था राजस्थान के हस्तशिल्प के विकास के लिए उत्तरदायी है? इसका सही आंसर हो जाएगा ए, राजसी को, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला, वह वह स्थान जिसके प्राचीन भारत का टाटा नगर कहा जाता है, तिलवाड़ा, नगरी, रेड, नलियासर। इसका सही आंसर हो जाएगा सी, बिल्कुल रेड, इसका सही आंसर हो जाएगा। अठानवे नंबर प्रश्न, राजस्थान के निम्न में से किस जिले को पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम से, पूर्व से पश्चिम की ओर, मतलब पूर्व से पश्चिम की ओर अपने को सेट करना है, पूर्व से पश्चिम की ओर। इसका सही आंसर होगा अठानवे नंबर क्वेश्चन का सी बिल्कुल सही आंसर होगा। सबसे पहले आता है आपका धौलपुर, फिर आता है आपका अजमेर, फिर आता है पाली, फिर आता है जैसलमेर। इसका सही आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, पंजाब छाया का उर्स कहाँ पर स्थित है, कहाँ पर मनाया जाता है, कहाँ पर स्थित है? ये अजमेर में, जहाँ ढाई दिन का झोंपड़ा है। राजस्थान के लिए कहावत काल में से संबंधित है, तीजो कुरियो उठरवो काल, इसमें कुरियो का क्या अर्थ है? पूर्णकाल, अर्धकाल, त्रिकाल, पंचकाल। इसका सही आंसर होगा अर्ध अकाल। ये हमने जीके के प्रश्न, कुछ प्रश्नों, सभी प्रश्नों के बारे में बात की है। ये लगभग चालीस से लेकर हंड्रेड तक हमने सभी प्रश्नों के बारे में बात की है। अब हम मैथ और साइंस के क्वेश्चनों के बारे में आपको कुछ बताएंगे, तो हम स्टार्ट करते हैं। मैथ का पहला प्रश्न है, रेलगाड़ी रेलगाड़ी साठ किमी प्रति घंटे की रफ्तार से एक एक चाल से चलती है। थोड़ा सा रुकिए, इसको सेट करते हैं। राजस्थान एक रेल साठ किमी प्रति घंटे की रफ्तार से एक समान चाल से चलती है। वह पंद्रह सेकंड में प्लेटफॉर्म को पार करती है। यदि प्लेटफॉर्म की लंबाई 130 मीटर है तो ट्रेन की लंबाई बताइए। ये बढ़िया आपकी चाल दूरी से बढ़िया प्रश्न पूछा गया है। इसका सही आंसर होगा बी, 120 मीटर। इसको हल करके बताएंगे तो आपका अधिक समय खराब हो, इससे सीधे आपको आंसर बता रहे हैं हम। आरेख में ओ वृत्त केंद्र है पी एस, इसका आपको पी एस व एस वृत्त की स्पर्श रेखा है, तो कोण ओ एस क्यू पचास डिग्री है, तो ज्ञात हमें करना है कोण एस पी आर। तो हमें कौन सा तो कोण एस पी आर ज्ञात करना है, ये कोण ज्ञात करना है। तो इसका सही आंसर होगा तीसरे का ए, दस डिग्री का होगा ये कोण, दस डिग्री का, इसको बिल्कुल सही आंसर है ये। अगला क्वेश्चन, ए ने बी से पाँच हज़ार रुपये दो वर्ष के लिए और तीन हज़ार रुपये सी को चार वर्ष के लिए साधारण ब्याज पर दिए। दर उधार देने के लिए उन दोनों के कुल मिलाकर बाईस सौ रुपये ब्याज के रूप में प्राप्त हुए। प्रतिवर्ष ब्याज की दर क्या है? इसका सही आंसर होगा चार नंबर प्रश्न का सही आंसर होगा दस परसेंट, डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, जब ए की फोर माइनस थ्री एक्स की whole cube plus two x की square minus five x plus seven x को एक्स माइनस टू से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या होगा? इसका बिल्कुल सही आंसर होगा बी माइनस थ्री, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा माइनस थ्री, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा बी नंबर बी। आठ छात्रों की औसत आयु ग्यारह वर्ष है, यदि पंद्रह और सत्रह वर्ष की आयु के दो विद्यार्थी सम्मिलित हों तो उनका औसत ज्ञात कीजिए। इसका सही आंसर होगा तेरह, बारह, चौदह वर्ष, पंद्रह वर्ष। इसका सही आंसर होगा आपके बारह वर्ष, बी इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा बी, बिल्कुल सही है। ग्यारह वर्ष एक कार्य को पंद्रह, ग्यारह पुरुष ग्यारह पुरुष एक कार्य को पंद्रह दिनों में पूरा कर सकते हैं और पंद्रह महिलाएँ उसी कार्य को बारह दिनों में पूरा कर सकती है। यदि सभी दस पुरुष की दस पुरुष और पंद्रह महिलाएँ साथ में कार्य करें तो ये दिन कितने दिनों में पूरा होगा ये कार्य? इसका सही आंसर होगा ए, छः सही दो बटा तीन दिन में ये कार्य कंप्लीट हो जाएगा। बिल्कुल ए इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। दो संख्याओं का गुणनफल सड़सठ साठ है, उसका महत्व समापत्य एच सी एफ तेरह है, ऐसे कितने जोड़े बन सकते हैं? इसका सही आंसर होगा आपके ए, इसके सिर्फ दो ही जोड़े बन सकते हैं। अगला क्वेश्चन, यदि हम किसी भी भिन्न को स्वयं से गुणा करें और गुणनफल को उसके व्युत्क्रमानुपाती के वर्ग को भाग दे दें तो प्राप्त भिन्न अठारह सही अठारह सही छब्बीस बटा सत्ताईस मूल भिन्न क्या होगी? तो हमें मूल भिन्न बतानी है। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा बी, दो सही दो बटा तीन, बिल्कुल राइट इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, एक्स बटा इक्कीस इंटू एक्स बटा एक सौ नवासी बराबर एक में दोनों में एक्स के स्थान पर कौन सी संख्या आनी चाहिए? इसका सही आंसर होगा आपके बी, बिल्कुल सही आंसर होगा इसका तिरसठ बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, आकृति में दी गई सी डी समानुपाती ई एफ समानुपाती ए बी तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। इसका सही आंसर होगा आपके 120 डिग्री, इसका डी बिल्कुल सही आंसर होगा आपके। दो सौ बावन रुपये ए व बी और सी में बांटे जाते हैं ताकि ए का हिस्सा बी और सी के हिस्सों के योग के का पाँच बटा सातवां हो और बी का हिस्सा ए और सी के हिस्सों के योग का पाँच बटा नौ हो तो सी का हिस्सा बराबर बताइए। इसका सही आंसर होगा आपका बार बारहवें का सी बिल्कुल सही आंसर होगा आपका सत्तावन, इसका बिल्कुल सही राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, चीनी की कीमत में बीस परसेंट कमी एक गृहिणी को दो सौ चालीस रुपये में छः किग्रा अधिक चीनी खरीदने के समय बनती है। चीनी की प्रति किग्रा मूल्य वृद्धि कितनी है? तेरहवें का बिल्कुल सही राइट आंसर होगा आपके ए, दस किग्रा इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, त्रिभुज पी क्यू आर की दो माध्यिकाएं पी एस और आर टी जी के समकोण पर प्रतिच्छेद करती है। यदि पी एस बराबर नौ सेंटीमीटर और आर टी बराबर छः सेंटीमीटर हो तो आर एस बताना है। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सी आपका बिल्कुल पाँच सेमी बिल्कुल आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक व्यापारी को अपने माल पर अस्सी परसेंट अधिक अंकन कर, करता है और पच्चीस परसेंट छूट देता है। इसके अलावा अपना माल बेचते समय वह दस परसेंट वजन कम कर देता है। व्यापारी को कुल शुद्ध लाभ कितना होगा? इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अगला क्वेश्चन है सोलह, रेडार की फुल फॉर्म। ये बिल्कुल है साहिब, अच्छा प्रश्न है इस बार। इसका सही आंसर होगा A, radio detection and range, A इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, कॉलम ए को कॉलम बी से सम्मिलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग सही उत्तर दीजिए। Goldschmidt, Charles J J Thomson, J J Thomson ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। परमाणु सिद्धांत जॉर्ज थॉमसन ने दिया था, ठीक है। इसका सही आंसर होगा आपके ये बिल्कुल सही आंसर होगा इसका। अगला क्वेश्चन, नील में से कौन से जल स्रोत का सबसे अच्छा उदाहरण है? Silica gel, polysaccharide, sodium chloride, poly sodium carbonate. इसका सिलिका जेल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन, मिट्टी का तेल को पिघला पिघला मोम जलाने के समय वाष्पित होने में ज्वाला का निर्माण करते हैं। कथन दो, पदार्थ को जलाने के समय वाष्पित हो, होते हैं, ज्वाला देते हैं। दोनों कूट कूट दिया नीचे दोनों कथनों ही विशेष सत्य हैं, दोनों कथन ही गलत हैं, एक सत्य है या दोनों सत्य हैं। इसका उन्नीसवें का सही आंसर होगा आपके ए, दोनों ही कथन स्पष्ट सत्य हैं और कथन दो व कथन एक स्पष्टीकरण है। इसका आंसर होगा ए, बिल्कुल सही आंसर होगा इसका। अगला क्वेश्चन, हल्दी के किस भाग से हल्दी पाउडर प्राप्त किया जाता है? हल्दी के किस भाग से हल्दी पाउडर प्राप्त किया जाता है? इसका सही आंसर होगा आपके ए, सूखे प्रकंद से। अगर कैल्शियम और आर्गन दोनों के तत्व दोनों तत्वों के द्रव्यमान संख्या चालीस है तो इन तत्वों को कहा जाता है आइसोन्यूट्रॉन, आइसोबार, आइसोटोप, आइसोक्लोरिक। इसका सही आंसर होगा सी।
आइसोबार, आइसोबार कहा जाता है जिनका परमाणु द्रव्यमान बराबर होता है उनको आइसोबार कहा जाता है। मिर्च के तीखेपन किस उपस्थिति के कारण होता है? लाइकोपिन, केरोटिन, एंथोसाइन, कैप्साइसिन। इसका, इसका सही आंसर होगा बाईसवें का बी, कैप्साइसिन। कैप्साइसिन। पायरियोमीटर का प्रयोग डैश को मापने के लिए किया जाता है। सूर्य के धब्बे को, सौर विकिरण, हवा तापमान को, पौधे के तापमान को। इसका तेईसवें का बिल्कुल सही आंसर होगा सौर विकिरण को मापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से मानव शरीर में एक अवशेषी अंग है? अवशेषी अंग प्लीहा, पित्ताशय, थायराइड व अकल दाढ़। इसका सही आंसर आपके होगा ए, अकल दाढ़। बिल्कुल इसका सही आंसर। संचार में प्रयुक्त होने वाली फाइबर ऑप्टिकल का सिद्धांत किस प्रकार करता है? प्रकाश नियमित परावर्तन पर, प्रकाश विसरित पर, प्रकाश अपवर्तन पर, प्रकाश पूर्ण आंतरिक पर परावर्तन पर। इसका सही आंसर होगा डी, प्रकाश पूर्ण आंतरिक परावर्तन। उच्च सीटेन संख्या लेकिन निम्न ऑक्सीटेन संख्या वाले ईंधन किस इंजन में पाए जाते हैं? Diesel engine, petrol engine, steam भाप वाले इंजन या हीट वाले इंजन में। इसका सही आंसर होगा बी, डीजल इंजन में। अगला क्वेश्चन है, संवेग का एसआई मात्रक। ये अच्छा प्रश्न है आपके। संवेग का एसआई मात्रक है जो वह, इसका सही आंसर हो जाएगा आपके ए, किलोमीटर पर सेकंड। अगला क्वेश्चन है, पेट्रोल में एथिलीन डाइब्रोमाइड मिलाने पर क्या होता है? इसका पहला, ईंधन की ऑक्टेन संख्या बढ़ जाती है, लेड ऑक्साइड विलोपन की सहायता मिलती है, पेट्रोल में सल्फर यौगिक हट जाता है, टेट्राथिलीन लेड प्रतिस्थापन की तरह कार्य करता है। इसका बिल्कुल सही आंसर होगा आपके बी, लेड ऑक्साइड में विलोपन में सहायता करता है। बी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पायस में कुछ अच्छे गुण, कुछ गुण हैं। इसका आपका सही आंसर हो जाएगा उनतीसवें का सी, सी बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तनाव विकृति वृक्क में लोच सीमा का बिंदु है। इसका आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा जहाँ तक तनाव विकृत समानुपाती होता है, ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपके। अगला क्वेश्चन है, अगस्त 2022 में राजस्थान के उच्च न्यायालय का कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति में से नियुक्ति किया गया है। इसका सही आंसर आपके इकतीसवें का हो जाएगा बी, न्यायमूर्ति नमिंद्र मोहन श्रीवास्तव।
राजस्थान सरकार द्वारा विशिष्ट नागरिक तीर्थ यात्रा योजना 2022 में संशोधन के तहत वरिष्ठ नागरिक द्वारा साइकिल ले जाने वाले, ले जाने के लिए उम्र पैंसठ वर्ष के स्थान पर बढ़ी जानी है। सत्तर, साठ, पैंसठ, सड़सठ। इसका सही आंसर आपके हो जाएगा ए, सत्तर वर्ष इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जिस इसने सत्तर वर्ष किया उसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ये। जुलाई 2022 में राजस्थान सरकार के लिए किस देश की ग्यारह कंपनियों के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं जिसकी तेरह सौ अड़तीस करोड़ रुपए निवेश किए गए हैं? इसका सही आंसर आपके होगा अमेरिका, फ्रांस, उत्तरी कोरिया। इसका बिल्कुल सही आंसर होगा डी, जापान। इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना का संबंध है कक्षा कक्षा पहली से आठवीं के बच्चों के लिए गाय महत्व के बारे में बताने के लिए, गाय पालकों के प्रोत्साहन के लिए, कक्षा में पहली से आठवीं बच्चों के लिए हफ्ते में दो बार दूध पिलवाने उपलब्ध करवाने के लिए, डायरी उद्योग के युवाओं को प्रोत्साहन देने के लिए। इसका आपको बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा सी, कक्षा एक से आठवीं तक के बच्चों को हफ्ते में दो बार दूध उपलब्ध करवाने के लिए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जून 2022 में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के जिलों में एक एक राजकीय विद्यालय के नाम नामांकन राज स्वतंत्रता सेनानियों के नाम पर प्रस्तावन का अनुमोदन किया गया। जयपुर, जोधपुर, जोधपुर डूंगरपुर, बूंदी टोंक व जयपुर जैसलमेर। इसका राइट आंसर हो जाएगा जोधपुर डूंगरपुर, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2022 में आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत आयोजित कार्यक्रम संस्कृति मंत्रालय पोर्टल पर अपलोड करने के लिए मामले में राजस्थान सरकार है सातवां, तीसरा, चौथा स्थान। इसका सही बताना आपको, इसका सही आंसर होगा आपका बी, बी चौथा स्थान इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। मई दो हज़ार बाईस में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने रीवीपी नीति को मंजूरी दे दी है। री ई वी पी में ई का क्या अर्थ है? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी, इलेक्ट्रिक, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इसका सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राजस्थान सरकार किस स्थान पर भारत सरकार की गोधन योजना के तहत एच पी सी एल गोबर संपीड़न बायोगैस परियोजना की शुरुआत की है? सांचौर, जालोर, हिंडोली, बूंदी, खैरपुरा, उदय उदयपुर, माथानिया, जोधपुर। इसका राइट आंसर हो जाएगा आप सांचौर जालोर में। अगला question, R T I portal two point O किस आयोग से लॉन्च किया गया है? इसका सही आंसर आपके हो जाएगा डी, राज्य सूचना आयोग। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार में मुख्यमंत्री आर्थिक परिवर्तन सलाहकार परिषद का कार्यकाल कब तक के लिए बढ़ा दिया गया है? इसका आपके लिए सही आंसर हो जाएगा दिसंबर 2023 तक इसे बढ़ा दिया गया है। दिसंबर 2023 तक इसे बढ़ा दिया गया है।
आज के ये forest guard के पेपर में हमने लगभग सारे हंड्रेड परसेंट आपको बताए हैं और ये सटीक है, बिल्कुल हंड्रेड के हंड्रेड परसेंट बिल्कुल सही आंसर की आपको उपलब्ध करवाई है। और यदि ये वीडियो आपका बहुत अच्छी लगी और आपके अच्छे नंबर बन रहे हैं तो कैसे बन रहे हैं, इसकी कट ऑफ जल्द से जल्द जारी होगी। और स्टडी से रिलेटेड हमारे चैनल पर प्रत्येक वीडियो डाली जाती है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो। Thanks for watching.